कोविड 19 इस महामारी का हम सबके जीवन पर बहुत ही व्यापक प्रभाव पड़ रहा है। हमारे जीवन के विभिन्न पहलुओं को ये कई तरीके से प्रभावित कर रही है और इन सब के बीच में अगर हम शिक्षा की बात करें तो हमारे देश के 33 करोड़ छात्र भी इस बीमारी की वजह से जो अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है उसके चलते चिंता कर रहे हैं अपने भविष्य की। हालाँकि केंद्र सरकार वक्त वक्त पर कई ऐसी घोषणाएँ भी कर रही है जिससे उनकी कई चिंताओं का, कई सवालों का समाधान हो रहा है, लेकिन फिर भी उनके जहन में, उनके अभिभावकों के जहन में, टीचर्स के जहन में कई ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब वो चाहते हैं और इसी सवाल जवाब के लिए ही हम आज इस विशेष सत्र का हमने आयोजन किया है और हमारे साथ हैं केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अ, सबसे पहले कि मैं, क्योंकि ये सवाल मैं दर्शकों को बता दूँ कि ये सभी सवाल जो आज हमारे पास आए हुए हैं, ये सवाल हमने कल और आज सोशल मीडिया से इन सवालों को आप ही लोगों के जरिए लिया है। तो जिन भी लोगों ने सवाल पूछे हैं उन सवालों के ही जवाब हमारे पास पहुँचे हैं हमारे फेसबुक पेज के जरिए, डीडी न्यूज के ट्विटर हैंडल्स के जरिए। तो जो जो सवाल आप लोगों ने पूछे हैं उन्हीं के जवाब देंगे केंद्रीय मंत्री। अ, डॉक्टर निशंक, अगर हम सवालों के सिलसिले की शुरुआत करें तो सबसे पहला सवाल हमारे पास आया है समीर सौरभ सिंह, जो मुजफ्फरपुर से हैं और उन्होंने अपना सवाल पूछा है और उनका सवाल वही सवाल है जो बहुत लोग पूछना चाहते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में अगर हम देखना चाहें तो एक बड़ा सवाल जो सब लोग पूछ रहे हैं कि नया सत्र कब शुरू होगा, लेकिन उससे पहले एक और बड़ी बात जो सब लोग जानना चाहते हैं कि स्कूल कब खुलेंगे और सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों के लिए भी क्या योजना बनाई गई है।
स्वाभाविक ये है कि सबके मन में ये विचार होगा और जैसे <clears throat> अभी आपने कहा कि इस देश में 33 करोड़ छात्र छात्राएँ हैं और यदि उनके माता पिता को भी लगा दें तो ये निन्यानवे करोड़ होते हैं। आ, उन निन्यानवे करोड़ लोगों के स्वभाव की ये चिंता कि स्कूल कब से खुलेंगे और खुलेंगे तो किन परिस्थितियों में होंगे और कैसे सामाजिक सुरक्षा की दृष्टि से उसको आ, विभाग करेगा, स्कूल करेंगे, कॉलेज करेंगे, संस्थान करेंगे। हम लोगों ने जब भी हम स्कूल खोलेंगे, हम लोगों ने स्कूली शिक्षा के लिए एनसीईआरटी को कहा है, एक टास्क फोर्स गठित किया है कि वो इस बात को सुनिश्चित करें कि जब भी ऐसी स्थिति आएगी, जब हम खोलेंगे तो किस रूप में, किस अनुपात में और किस ढंग से हम स्वास्थ्य विभाग के जो हमारे मानक हैं, जो निर्देश हैं, उनका हम पालन करते हुए और उस स्कूल को हम खोलेंगे। ऐसे उच्च शिक्षा में यूजीसी को कहा है कि वो इन सभी परिस्थिति पे और बच्चों पर, छात्रों पर और उन परिस्थितियों पर पूरा अध्ययन करेंगे और फिर बताएँगे कि किस ढंग से, किस रूप में और किस सीमा तक और कैसे कैसे करके हम स्वास्थ्य विभाग के उन निर्देशों का भी पालन करें। और हमारे लिए पहली आवश्यकता है, जो हमारी पहली प्राथमिकता है, वो हमारा जो भविष्य है, बच्चे, छात्र छात्राएं, उनकी सुरक्षा का है।
डॉक्टर निशंक, ऐसे में क्या टाइम टेबल में कोई बदलाव भी हो सकता है क्या? क्योंकि कई तरीके की बातें सामने आ रही हैं कि ये शायद ऐसे कुछ बिंदु हैं जिन पर एनसीईआरटी फोकस कर रहा है कि ऑड इवन रोल नंबर्स के हिसाब से बुलाया जाए, आने का वक्त बदला जाए, टाइम टेबल में कुछ बदलाव किया जाए, तो क्या कुछ ऐसे बिंदु हैं जो विचाराधीन हैं?
देखिए, अभी तो हमारे सामने जो तात्कालिक है, अभी ऑनलाइन कैसे करके उसको हम पाठ्यक्रम दें। दूसरा तात्कालिक ये है कि हम जो बची हुई परीक्षाएं हैं उनको कैसे करें। और फिर तीसरा चरण है कि जब हम इस स्थिति में तैयार हो जाएंगे तब उसको स्कूल तक लाना है। पाठ्यक्रम की जो आपने चर्चा की है, हम लोगों ने एनसीईआरटी ने वैकल्पिक कैलेंडर दिया है, क्योंकि अभी जो स्कूल का जो पाठ्यक्रम था और आज वो घर पर है, एक ही एक ऐसी परिस्थिति आई है कि ना छात्र को पता था, ना अभिभावक को पता था, ना हमको पता था, ना देश को पता था, ना दुनिया को पता था कि ये कहीं कैसे गहरे संकट से होकर के पूरी मानवता गुजरेगी। तो हमारा जो छात्र है उसको कैसे करके हम अभी संशोधित पाठ्यक्रम दें ताकि ज़्यादा भार भी महसूस ना हो और वो लगातार पढ़ने की ओर अभिभावक और अध्यापक दोनों मिलकर के उसको आ, उस पाठ्यक्रम को सुनिश्चित करा सकें।
जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास गाजियाबाद से मृगांक श्रीवास्तव, इन्होंने फेसबुक पेज पर अपना सवाल रखा है। इन्होंने बोला है कि चूंकि हम जानते हैं कि बोर्ड परीक्षाएं आयोजित की जा रही हैं, डेट शीट आ चुकी है, तो अब जबकि बोर्ड परीक्षाएं आयोजित की जा रही हैं तो परीक्षा में सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए सीबीएसई द्वारा कौन से प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा?
मृगांक, मैं आपको कहना चाहता हूं कि जब भी हम ये परीक्षा करेंगे, और जैसे कि आपको पता है कि पहले हमने 1 जुलाई से 15 जुलाई के बीच C B C B S E के जो बची हुई परीक्षाएं थी, कुछ हाई स्कूल की थी और इंटर की थी, आ, तो जो बची हुई परीक्षाएं हैं आ, उनको करने के लिए तिथि घोषित की थी। अब विषयवार भी तिथि सुनिश्चित आपको मिल गई है और हम लोग इसको सुनिश्चित करेंगे कि किस तरीके से सामाजिक दूरियां आ, हम उसका पालन कर सकें।
हम्म।
लेकिन आपके लिए एक अच्छी सूचना ये है कि जो आपकी परीक्षाएं होंगी वो अब आप ही के स्कूल में होंगी, दूसरी जगह आपको जाने की ज़रूरत नहीं होगी।
अच्छा, ये तो बहुत अच्छा है छात्रों के लिए।
इसलिए आपके लिए ये सुखद समाचार है कि आप अपने स्कूल में परीक्षा देंगे और आपके स्कूल वाले, आपके अभिभावक अच्छी तरीके से जानते हैं कि वहाँ पर किस तरीके से उनको स्वास्थ्य विभाग के उन निर्देशों का पालन करना है।
बिल्कुल। जी, यानी अभी तक डॉक्टर निशंक जिस तरीके से बोर्ड की परीक्षाओं के लिए खासतौर पर सेंटर्स बनाए जाते थे और जो अपना स्कूल होता था उससे दूर कोई सेंटर बनाया जाता था, अब ऐसा नहीं होगा, अपने ही स्कूल में जाना होगा।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। अब नहीं होगा, इस समय वो अपने ही स्कूल में देगा इन परीक्षाओं को।
जी जी, चलिए अगला सवाल लेते हैं। एक और हमारे ट्विटर हैंडल पर एक सवाल आया है कि अब एग्जाम पेपर्स का मूल्यांकन शुरू हो चुका है, तो उसको लेकर क्या प्रक्रिया अपनाई जा रही है?
आ, अनूप, जो आपकी चिंता है और आपने भी कुछ विषयों की परीक्षा दी होगी और लगभग एक सौ इकहत्तर प्रश्न पत्र पूरे हुए हैं, जिसमें लगभग डेढ़ करोड़ से भी अधिक जो उत्तर पुस्तिकाएँ हैं उनका जांचने का काम अभी शुरू किया है। आपको याद होगा कि पीछे के दिनों में हमने गृह मंत्री जी से निवेदन किया था और उनकी उन्होंने हमको ये छूट दी है, व्यवस्था दी है गृह मंत्रालय ने कि हम जो तीन हज़ार हमारे सीबीएसई के स्कूल हैं जो केंद्र जांच केंद्र बने हुए थे, पुस्त, उत्तर पुस्तिकाओं के जो जांच केंद्र थे, उन केंद्रों से अध्यापकों तक वो उत्तर पुस्तिकाएं पहुंचाई जाएंगी।
जी।
वो युद्ध स्तर पर चल रहा है। पचास दिन के अंदर हम इस काम को पूरा करेंगे। इधर हमारी जो बची हुई परीक्षाएं हैं उन परीक्षाओं को हम पूरा करेंगे। उधर जो हमारी उत्तर पुस्तिकाओं का जो मूल्यांकन है, जांच है, वो पूरी होगा और एक समयबद्ध तरीके से हम इसको रिजल्ट को आउट करेंगे। इन दोनों दिशाओं में हमारा तेजी से सीबीएसई बोर्ड काम कर रहा है।
जी, तो ये सवाल जो हम अभी मंत्री जी से हमने पूछा था कि परीक्षा पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जा रही है और परीक्षाओं का परिणाम को लेकर भी मंत्री जी यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे कि मूल्यांकन की प्रक्रिया चल रही है। हम जानते हैं कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षा भी हो रही है, लेकिन इसी के तहत एक सवाल ये भी पूछ रहे हैं कि परीक्षाओं के परिणाम कब तक आ सकते हैं?
आ, परीक्षाओं के परिणाम तो साथ साथ ही आएंगे। जैसे मैंने कहा कि जुलाई में एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक आपकी परीक्षाएं हो रही हैं और उधर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन हो रहा है, वो जांची जा रही हैं। मुझे भरोसा है कि जुलाई अंत में हम आपका परीक्षा परिणाम घोषित कर देंगे।
जी अच्छा, ये तो हम स्कूल की बात कर रहे हैं मंत्री जी, लेकिन साथ ही साथ विश्वविद्यालयों को लेकर भी कई छात्रों के मन में सवाल है कि जो यूनिवर्सिटी की या कॉलेजेस के जो एग्जाम्स हैं उनको लेकर भी कई सवाल हमारे पास आए हैं। हमारे ट्विटर हैंडल पर सवेंग जैन सागर से उन्होंने ये सवाल पूछा है इसकी विश्वविद्यालय कब से शुरू होंगे और ये परीक्षाएं कब और कैसे संभव होंगी?
आ, मुझे लगता है कि ये भी यूजीसी ने बहुत स्पष्ट किया है और यूजीसी ने, जैसे कि आपको पता है कि यूजीसी ने आ, ये तय किया है, शैक्षणिक कैलेंडर भी जारी किया है और यूजीसी ने कहा है कि एक जुलाई से वो परीक्षाओं को कराएंगे। तो एक जुलाई से जो उच्च शिक्षा की परीक्षाएं होंगी उसमें निश्चित रूप में आ, वो जुलाई भर में सारी परीक्षाएं पूरी हो जाएंगी और अगस्त से सत्र शुरू हो जाएगा।
हम्म।
ये भी यूजीसी ने निश्चित किया है। जो टास्क फोर्स था उस टास्क फोर्स में सुनिश्चित हुआ है कि यदि तब तक जुलाई तक भी कुछ ऐसे क्षेत्र होंगे जो ग्रीन जोन में नहीं आ पाएंगे तो वो जो बच्चे होंगे उन बच्चों की किस तरीके से परीक्षाएं होंगी उसके लिए भी मार्ग तय किया है।
जी।
वो जो पहले सेमेस्टर के होंगे उनको 100 परसेंट जो उनके आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर उनको पदोन्नति करेंगे। जो दूसरे तीसरे चौथे सेमेस्टर के होंगे उसमें वो जिस सेमेस्टर में है उसका आंतरिक मूल्यांकन 50 प्रतिशत प्लस जो पीछे के सेमेस्टर में जो उसके अंक आए उसका औसत बराबर उसका रिजल्ट घोषित होगा। लेकिन जो फाइनल वाले हैं, जो अंतिम फाइनल वाले हैं, उनकी परीक्षा जरूर होगी। तो इसमें अब किसी प्रकार के भ्रम की कोई स्थिति नहीं है।
जी, तो यानी परीक्षाओं की तिथियां आ रही हैं सामने आ भी गई हैं, तो अपनी तैयारी छात्र करते रहें, डेट शीट का इंतजार ना करें, तैयारी करें, क्योंकि डेट शीट भी जल्द ही आ जाएगी।
हाँ, निश्चित रूप से अब बिल्कुल।
ऐसे ही चूंकि भ्रम की स्थिति लगातार बनी हुई है मंत्री जी, तो ऐसे में हमारे ट्विटर हैंडल पर एक सवाल ये भी आया है कि कॉलेज परीक्षाओं में प्रमोट किया जाएगा या फिर ऑनलाइन परीक्षा होगी। यहाँ पर यह भी बता दें कि कई लोगों को ये लगता है कि अगर हालात सामान्य नहीं हुए तो ऐसे में क्या ऐसा कोई कदम भी सोचा जा सकता है?
देखिए आगे क्या परिस्थितियां होंगी तो भविष्य पर निर्भर करेगा, लेकिन वर्तमान में जो हम लोगों ने तय किया है कि जुलाई से परीक्षाएं होंगी और जो परीक्षाओं में सम्मिलित नहीं हो सकेंगे उनका विकल्प भी दिया है, लेकिन जो भी परिस्थितियां आएंगी उनका सामना किया जाएगा और रास्ता निकाला जाएगा।
हम्म।
हम छात्रों का वर्ष खराब नहीं होने देंगे, यह हम लोगों ने मन बनाया
और ये आश्वासन बहुत बड़ा आश्वासन है कि छात्रों का साल खराब कतई नहीं होगा।
जी जी।
शुभम पाठक अयोध्या से एक सवाल पूछ रहे हैं मंत्री जी कि जब भी नया सेशन होगा तो उस नए सेशन में कॉलेज में कक्षाएं कैसे चलाई जाएंगी? क्या उनके लिए भी कोई नए नियम, कोई नई गाइडलाइंस आएंगी जो दी जाएंगी?
निश्चित रूप में शुभम, आप जान ही रहे हैं कि न केवल इस देश में बल्कि पूरी दुनिया में ये कोरोना का महासंकट चल रहा है और पूरी दुनिया का जो वातावरण कोरोना के बाद इस जो नई परिस्थितियां आएंगी उसमें न केवल शिक्षा बल्कि सामाजिक रूप में भी हर स्तर पर जो परिवर्तन होंगे आ, वो उसका एक अंग शिक्षा भी होगा।
हम्म।
तो किस तरीके से आगे जो परिस्थितियां रहेंगी, जो भी परिस्थितियां आएंगी, उन्हीं परिस्थितियों में रास्ता निकाला जाएगा, लेकिन रास्ता निकाला जाएगा और हर हालत में शिक्षा के स्तर को किसी कीमत पर न बाधित होने दिया जाएगा और न नीचे गिरने दिया जाएगा। ये हम लोग इस दिशा में काम कर रहे हैं।
जी, और मंत्री जी आपका ये जवाब हमारे अगले सवाल के लिए भी सही बैठता है, लेकिन फिर भी मैं पढ़ देती हूँ सवाल, क्योंकि नायक पूछ रहे हैं हमारे ट्विटर हैंडल पर कि अगर हालात जुलाई तक भी ना सुधरे तो जो अंतिम वर्ष के छात्र हैं उनको लेकर क्या कुछ विशेष योजना है? अभी आपने मंत्री जी कहा कि जो अंतिम वर्ष के फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनका एग्जाम जरूर होगा, तो ऐसे में अगर हालात ना सुधरे तो उनको लेकर क्या योजना है?
नए कभी तो हमने मन बनाया हुआ है, जैसे कि आपको बताया कि जो फाइनल एग्ज़ाम होगा, फाइनल वर्ष का जो है, अंतिम वर्ष का जो छात्र होगा, उसकी परीक्षाएं ज़रूर होंगी और वो किस रूप में और किस तरीके से होंगे उस पर फिर आपको आगे बताया जाएगा।
जी, और अब चूंकि डॉक्टर निशंक हम जानते हैं कि डेट शीट आ गई है, दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं हो रही हैं होंगी अब जल्द ही, और उसको देखते हुए अब अगले सत्र के लिए भी सवाल उठने लगे हैं। अनिर्बन हमसे पूछ रहे हैं ट्विटर हैंडल पर कि 2020-21 का जो सत्र है उसके लिए बारहवीं कक्षा का पाठ्यक्रम कितना कम होगा, क्या कम किया जाएगा? क्योंकि हम देख रहे हैं कि अब एग्जाम्स भी लेट हो रहे हैं तो जाहिर है परिणाम भी लेट आएंगे, रिजल्ट लेट आएंगे, तो उनको देखते हुए अगले सत्र को लेकर ये सवाल पूछा गया है।
अनिर्बन, मुझे लगता है कि अब दो चीज़ें हैं अभी हम हमारे सामने, एक तो ये बड़ा संकट है और कितना हम समय को बांध पाते हैं, जोड़ पाते हैं, ये भविष्य में छिपा हुआ है, आ, लेकिन हम उसको समय को पाटेंगे। दूसरा, आपको तो मालूम है कि यदि ये संभव हुआ कि इस देश में जिस तरीके से हम नई शिक्षा नीति को लेकर के भी आ रहे हैं, तो यदि तब तक वो नई शिक्षा नीति घोषित हो गई तो अगला जो समय होगा वो उस पाठ्यक्रम के अनुरूप कैसे होगा, उस पर भी विचार की आवश्यकता है। लेकिन आप चिंता मत करिए, खूबसूरत पाठ्यक्रम भी होगा और समय के साथ बहुत अच्छे तरीके से आप पढ़ सकेंगे और आपको जो पाठ्यक्रम आएगा उसको आपको लगेगा कि हाँ, आपकी मनस्थिति के अनुरूप और आपको बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाने के लिए हर दिशा में वो पर्याप्त होगा।
जी, नरेश रावत दिल्ली से अपना सवाल पूछ रहे हैं कि चूंकि हम जानते हैं कि लॉकडाउन से पहले ही स्कूल बंद कर दिए गए थे, शैक्षणिक संस्थान सबसे पहले बंद किए गए थे, तो ऐसे में उनका सवाल यह है कि फिर छात्र अपना पाठ्यक्रम कैसे पूरा करेंगे?
आ, मुझे लगता है कि आप तो पाठ्यक्रम में पूरा कर ही रहे हैं, अधिकांश छात्रों ने तो पूरा पाठ्यक्रम किया है और पाठ्यक्रम पूरे हुए हैं तभी जो परीक्षाएं हुई हैं। अधिकांश स्थानों पर तो बहुत सारे राज्यों ने तो परीक्षाएं करा भी दी थी, बहुत कुछ परीक्षाएं रह गई है, जो परीक्षाएं रह गई हैं उसको वो परीक्षाएं करा रहे हैं।
जी।
तो पाठ्यक्रम तो पूरा है, लेकिन जहां पाठ्यक्रम मानो एक प्रतिशत आपकी बात से यदि हम सहमत भी हों तो जो पाठ्यक्रम रह गए हैं उसको अभिभावक और अध्यापक इस बीच ऑनलाइन से पूरा कर रहे हैं। और मैं सभी को बात भी कर रहा हूं और मुझे इस बात की खुशी है कि इस बीच अभिभावक और अध्यापक दोनों मिलकर के छात्रों के लिए बहुत प्रयास कर रहे हैं और उसके कोर्स को वो पूरा करवा रहे हैं।
जी बिल्कुल। यहाँ पर फेसबुक पेज पर हमारे पास एक सवाल आया है, विपुल गुप्ता सोनीपत से ये सवाल लिख रहे हैं कि क्या परीक्षा के लिए सभी विश्वविद्यालयों को कॉमन गाइडलाइंस जारी हो सकती हैं? दरअसल इनकी कुछ शिकायत भी थी कि जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं उनका पालन यूनिवर्सिटीज नहीं कर रही हैं, तो क्या कुछ कॉमन गाइडलाइंस हो सकती हैं? हालांकि यूजीसी की ओर से तो गाइडलाइंस या परामर्श दिया गया है।
असलियत में ये देश इतना बड़ा देश है, सबकी अलग-अलग भौगोलिक परिस्थितियां हैं और आप देखेंगे तो एक हज़ार विश्वविद्यालय हैं देश के अंदर, पैंतालीस हज़ार डिग्री कॉलेज हैं और पंद्रह लाख से अधिक स्कूल हैं, एक करोड़ से अधिक अध्यापक गण हैं। और जैसे कि अभी ममता आप कह रही थी कि तैंतीस करोड़ से भी अधिक हमारे देश में छात्र और छात्राएं हैं। तो सबकी परिस्थितियां क्योंकि अलग-अलग हैं तो सभी को एक गाइडलाइन नहीं दी जा सकती है।
जी। हम्म।
उनको उस दिशा में छूट होगी कि उनके राज्य में जो परिस्थितियां हैं उनके अनुरूप बेहतर क्या है, तो राज्य सरकार इसको सुनिश्चित करेंगे।
हम्म।
राज्य सरकार शिक्षा विभाग वहाँ की परिस्थिति के अनुरूप, उदाहरण के लिए लद्दाख है, जम्मू कश्मीर का कुछ क्षेत्र है, अब वहाँ जो ठंडियाँ हिमपात होता है तो तीन चार महीने वो उस समय बंद रहता है, तो वो चाहते हैं कि अभी हो जाए, लेकिन कुछ स्थानों पर गर्मियों की छुट्टी होती है। तो इन परिस्थितियों में और उन भौगोलिक स्थितियों में जो भी विश्वविद्यालय बेहतर से बेहतर जो हो सकता है छात्रों के हित में, वो निर्णय लिया जाएगा।
जी। जी, विपुल गुप्ता एक और सवाल पूछ रहे हैं और अहम है ये सवाल क्योंकि छात्रों की मनस्थिति बेहतर होनी भी बहुत ज़रूरी है।
जी।
और उनका सवाल है, फेसबुक पर उन्होंने पूछा है कि कई विश्वविद्यालयों ने समस्याओं के समाधान के लिए कोई शिकायत निवारण सेल क्यों नहीं बनाया है?
ऐसा नहीं है विपुल, आपने तो शायद अभी कुछ दिन पहले मैंने बोला था, आपने मेरे ट्विटर पर भी देखा होगा, और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने यूजीसी के स्तर पर एक प्रकोष्ठ बनाया गया है और सभी विश्वविद्यालयों को ये कहा गया है कि छात्रों की शिकायतों के निवारण के लिए हर विश्वविद्यालय अपना एक अलग सा प्रकोष्ठ गठित करेगा। और जितनी मुझे सूचनाएँ हैं उस लगभग सब विश्वविद्यालयों ने अपना प्रकोष्ठ भी गठित किया है। यदि आपकी कोई शिकायत होगी तो उस प्रकोष्ठ में ज़रूर आप अपनी शिकायतों को दर्ज करें। और यदि आपके विश्वविद्यालय में शिकायत प्रकोष्ठ नहीं है एक प्रतिशत, वैसे जो ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, लेकिन यदि एक प्रतिशत ऐसी संभावना होगी तो मैं छात्रों से कहना चाहता हूँ कि यूजीसी का जो प्रकोष्ठ बना हुआ है, आप जाकर के वो अपनी शिकायतों को उधर दर्ज करिए, आपको समाधान मिलेगा।
जी मंत्री जी, वैसे नंबर फ़ोन नंबर भी दिया गया है अगर कोई शिकायत करनी हो तो, ईमेल भी दी गई है और पोर्टल भी बनाया गया है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो विभिन्न आयाम उपस्थित हैं बच्चों के सामने, वो चाहें तो इन विभिन्न मंचों का प्रयोग कर सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान भी पा सकते हैं।
जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। गोलू शर्मा हमारे पास ट्विटर के जरिए अपना सवाल भेज रहे हैं और वो कह रहे हैं कि गरीब के बच्चे कैसे पढ़ेंगे जिनके पास ना तो मोबाइल है और ना ही टीवी है, ना लैपटॉप है, ना स्मार्टफोन्स हैं, उनकी पढ़ाई को लेकर। क्योंकि ऐसा ही एक सवाल विशाल रहेल मुरादाबाद से भी पूछ रहे हैं और ये शिक्षा की उपलब्धता और अवसर की समानता की बात कर रहे हैं कि इनको देखते हुए मंत्रालय क्या कदम उठा रहा है, कैसे ये सुनिश्चित कर रहा है कि ऐसे हालात में सभी बच्चे, अमीर हो या गरीब, उन्हें शिक्षा हासिल हो सके।
आ, मुझे लगता है कि हिंदुस्तान के अंदर ये पहला ऐसा अवसर आया और जैसे हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने हमेशा ये कहा है कि जब भी चुनौतियां होती हैं, यदि चुनौतियों का ठीक से मुकाबला होता है तो अवसरों में तब्दील हो जाती हैं। और इस समय जो एकाएक ऐसी परिस्थितियां पैदा हुई हैं देश के अंदर, जो पूरे देश को ऑनलाइन पर लेकर के आई है, कोई सोच भी नहीं सकता था। तो ऐसे समय में गरीब का बच्चा हो या अमीर का बच्चा, एक ही प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहा है। हमारी दीक्षा प्लेटफॉर्म है, ई पाठशाला है, स्वयं है और स्वयं प्रभा है। ये ये हमारी जो प्लेटफॉर्म है जो हम ऑनलाइन पाठ्यक्रम को दे रहे हैं, सभी आ, उस इनके अंदर पढ़ रहे हैं। लेकिन हाँ, जो आपकी दूसरी चिंता है कि जिस बच्चे के पास स्मार्ट टेलीफोन नहीं है, जिसके पास कंप्यूटर नहीं है या नेट नहीं है, इसकी सुविधा नहीं है, वो कैसे करके पढ़ेगा। हम लोगों ने कोशिश ये की है कि जो हमारा स्वयं प्रभा के बत्तीस चैनल हैं और चौबीसों घंटे चलते हैं, डीटीएच पर हैं, ये दूरदर्शन पर हैं, डिश टीवी पर हैं, टाटा स्काई पर हैं और रिलायंस टीवी पर हैं, उनको, उनके माध्यम से हम सीधे बच्चे के तक जाएंगे। मुझे लगता है कि शायद ऐसा नहीं होगा कि टीवी किसी के पास नहीं होगा, लेकिन यदि नहीं भी होगा तो अगल-बगल में जाकर के भी वो प्राप्त कर सकता है, क्योंकि उसका निश्चित होगा इस घंटे में ये सब्जेक्ट, इस घंटे में ये सब्जेक्ट, इस घंटे में ये सब्जेक्ट है। और भविष्य में हम रेडियो का भी उपयोग करेंगे। यदि इससे भी नहीं होगा तो आगे बहुत सारे विषयों पर हम सोच रहे हैं, लेकिन अंतिम छोर पर बैठे रहने वाले बच्चे को भी शिक्षा से वो वंचित नहीं होगा, यह हम आपको आश्वस्त कर रहे हैं।
जी मंत्री जी, जैसा कि हम जानते ही हैं कि अब ऑनलाइन शिक्षा एक नए विकल्प के रूप में बच्चों के सामने आई है और उससे बच्चे फायदा उठा रहे हैं इस समय, जबकि स्कूल तमाम बंद हैं। लेकिन एक वर्ग ऐसा भी है जो ये मानते हैं कि ज़्यादा स्मार्टफोन्स और टीवी के जरिए बच्चों की पढ़ाई ना हो, पारंपरिक शिक्षा एक अच्छा जरिया होता है। तो अगला सवाल उसी से जुड़ा हुआ है, क्योंकि आर्यन विशिष्ट हमसे ट्विटर हैंडल पर पूछ रहे हैं कि ऑनलाइन शिक्षा पर इतना जोर दिया जा रहा है तो क्या पारंपरिक शिक्षा द्वारा पढ़ना छोड़ रहे हैं हम?
हाँ आर्यन, आपको तो मालूम है कि इन परिस्थितियों में इसका, इसके सिवाय कोई विकल्प आपके पास नहीं है। पहली बात तो ये है। तो इसकी कभी जोर जबरदस्ती नहीं हुई है, परिस्थितियों ने हमको इस प्लेटफॉर्म पर आकर के खड़ा किया है और जिसका कोई विकल्प नहीं है। लेकिन जो पारंपरिक शिक्षा है इसको भी अध्यापक ही पढ़ाएंगे, और अभी तो वो परिस्थितियां नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सभी ऑनलाइन पर होंगी, लेकिन जो पारंपरिक हमारी जो शिक्षा है वो शिक्षा जारी रहेगी और अध्यापकों के माध्यम से ये ऑनलाइन आगे और तेजी से बढ़ेगा। ये हमारा कार्यक्रम है।
जी, एक सवाल ये भी पूछा जा रहा है ट्विटर पर कि क्या छात्रों के लिए लॉकडाउन में कोई प्रोत्साहन योजना या फिर ऑनलाइन शिक्षा के लिए कोई प्रोत्साहन योजना भी है क्या?
आप किस तरीके की प्रोत्साहन चाह रहे हैं? आपको घर में बैठ करके हम सीधे सारे कोर्सेज को दे रहे हैं। अभी दीक्षा पर अस्सी हजार से भी अधिक पाठ्य सामग्री है। आपको यदि कोई छात्र शोध करना चाहते है, अनुसंधान करना चाहता है, डिजिटल लाइब्रेरी जो हमारी है एनडीएल, साढ़े चार करोड़ से भी अधिक सामग्री उस पर उपलब्ध है। हमारे स्वयं पर एक हज़ार नौ सौ पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं। हम स्वयं प्रभा के बत्तीस चैनल उपलब्ध हैं और यह हम आप तक पहुंचा रहे हैं, बहुत अच्छे से पहुंचा रहे हैं। लोगों ने सोचा भी नहीं होगा कि इतने कम समय में और ये सारी सुविधाएँ बच्चे तक पहुंचेंगी और हम इसको और पुख्ता कर रहे हैं और सशक्त करेंगे।
जी, और मंत्री जी, जैसा अगला सवाल हमारा फीस से जुड़ा हुआ है और जैसा हम जानते हैं कि एनआईटी या आईआईटी या ट्रिपल IT को लेकर भी हम जानते हैं कि आपने अहम निर्णय लिया है, उसको लेकर स्कूल की फीस की जब बात हो तो फिर अभिभावक ज़रूर परेशान हैं।
जी।
और ये देखते हुए कि आज शिक्षा मंत्री हमारे सामने हैं तो एक सवाल इस तरीके का आम नागरिक के नाम से मुंबई से पूछा जा रहा है कि लॉकडाउन में भी निजी स्कूल फीस क्यों ले रहे हैं?
हाँ ममता, पहली बात तो ये कि जो ये शिक्षा का विषय है, ये राज्यों का विषय है।
जी बिल्कुल।
और जो आपने कहा है कि फीस बढ़ाना, अभी आईआईटी और ट्रिपल आईटीज़ या एनआईटीज़ को हमने कहा है, उनकी काउंसिल को हमने अनुरोध किया है कि जो हर वर्ष में वो बढ़ाते हैं, ये कोशिश करें कि इस समय वो ना बढ़ाएं, उनसे आग्रह किया। लेकिन जब राज्यों से ये बात सुनने को आई और सीधा आ, मेरे ट्विटर पर, मेरे फेसबुक पर ये बातें आई मेरे मंत्रालय में कि तीन तीन चार चार महीने का एक साथ लिया जा रहा है, थोड़ा सा कठिनाइयों में है, तो मैंने सभी देश के शिक्षा मंत्रियों से ये अनुरोध किया था कि ये संभव हो सके तो ये कोशिश करें, अनुरोध करें उन संस्थाओं के साथ भी मिल करके कि एक साथ तो तीन महीने का शुल्क न ले सकें तो ज़्यादा अच्छा है, एक साथ न लें। दूसरा, जो हर वर्ष जो शुल्क बढ़ाया जाता है, क्योंकि ऐसी परिस्थितियां हैं, तो वो भी थोड़ा सा भी निवेदन किया कि क्या इस पर भी वो विचार कर सकते हैं कि इस वर्ष वो शुल्क न बढ़ाएं, जो हर वर्ष वो बढ़ोतरी करते हैं। तो ये हम अनुरोध शिक्षा मंत्रियों से किया है, सभी राज्यों से किया है, और सभी राज्य, मुझे इस बात की खुशी है कि उधर जो प्राइवेट संस्थान हैं, अध्यापक हैं और, और अभिभावक हैं, इनके बीच बेहतर तरीके से वो समन्वय कर रहे हैं, क्योंकि प्राइवेट संस्थाओं का भी यह है कि भाई हम अध्यापक को वेतन देना है तो कहाँ से देंगे, और उधर परिस्थितियाँ अभिभावक के सामने भी हैं, तो राज्य इसका बेहतर तरीके से रास्ता निकाल रहे हैं। और मैं लगातार शिक्षा मंत्री, पूरे देश भर के शिक्षा मंत्रियों के लगातार मैं संपर्क में हूँ।
यानी ये भी एक सुझाव हो सकता है मंत्री जी कि जिनको समस्या आ रही है वो अपने राज्य के शिक्षा मंत्रियों को ये पत्र लिखें, उनको अनुरोध करें, वो निर्णय लें।
वो कर ही रहे हैं, वो कर ही रहे हैं।
मतलब ये संज्ञान में लिया जा रहा है तो।
हाँ, निश्चित रूप में, और मेरी लगातार वार्ता हो रही है और सभी शिक्षा मंत्रियों के, सभी मुख्यमंत्रियों के ये संज्ञान में है।
जी, अगला सवाल लेते हैं। गौरव सिंह परमार फेसबुक पर आरा बिहार से ये बात पूछ रहे हैं। दरअसल इस साल नहीं अगले साल के एग्जाम को लेकर ये बात हो रही है कि 2021 में जो 10वीं का एग्जाम होगा उसका सिलेबस कब तक सीबीएसई जारी कर सकती है? मेरे को लगता है एडवांस प्लानिंग बहुत ज्यादा है यहाँ पर।
<laughs> गौरव, अभी इस समय को निकलने दीजिए। जो भी आगामी, मुझे लगता है अभी आप नौवीं में हैं, शायद दसवीं में गए होंगे, तो आपको इस बात की चिंता है। अच्छा होगा, बहुत खूबसूरत होगा, और जो पाठ्यक्रम होगा और जो परीक्षाएं होंगी वो भी अपने प्रकार की होंगी। बस आप तो इस समय को बहुत मस्ती के साथ अच्छा लिखिए, पढ़िए, और आपको अच्छा ही जो आगे नई शिक्षा नीति जैसे मैंने कहा वो भी आ रही है, और अच्छा ही प्लान मिलेगा आपको, आपको खुशी मिलेगी कि आपका बेहतर, खूबसूरत और प्रखर पाठ्यक्रम आपके हाथ में होगा।
जी बिल्कुल। बिहार से ही अक्षय कुमार भी ये बात पूछ रहे हैं, ये भी अगले साल के लिए पूछ रहे हैं। आपने अभी बोला कि नौवीं के हैं और दसवीं में जा रहे हैं इसलिए ये बात पूछ रहे हैं, लेकिन अब जो अक्षय कुमार सवाल पूछ रहे हैं वो हमें लगता है ग्यारहवीं में है और बारहवीं में जा रहे हैं, तो इस वजह से सवाल आ रहा है कि 2021 में जो बारहवीं की परीक्षा होगी तो उसमें क्या पाठ्यक्रम आधा आएगा या पूरा? मुझे लगता है मंत्री जी ये सवाल उससे लेकर है कि भाई सत्र छोटा हो जाएगा तो उसको लेकर पाठ्यक्रम में भी बदलाव होगा, तो एक छात्र की ओर से सवाल है कि भाई पूरा होगा या आधा आएगा। जाहिर है कि एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी।
और इसकी आपको अभी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, और अभी से आप यदि इस चिंता में पड़ेंगे आधा होगा या पूरा होगा, आप इसको बिल्कुल चिंता मत करिए। आपके अनुरूप परिस्थिति के अनुरूप आपको बिल्कुल आपको लगेगा कि जो जो परिस्थितियाँ उनके अनुरूप आपको पाठ्यक्रम मिलेगा। मुझे लगता है कि जो परिस्थितियाँ हैं और जो आगे हैं, हम पाठ्यक्रम को अभी भी हम लोगों ने वैकल्पिक कैलेंडर दिया है, आ, लेकिन हम लोग पाठ्यक्रम को पूरी करने की कोशिश करेंगे, लेकिन नई शिक्षा नीति में क्या स्वरूप होगा उस पाठ्यक्रम का वो आगे आने वाला भविष्य तय करेगा। फिलहाल तो आप वर्तमान में खूब अच्छा अध्ययन करिए और आगे आपका भविष्य तो बहुत अच्छा है।
यानी इंतजार करें।